आजका ये बजेट इंट्रिम बजेट तो है ही लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है इस बजेट में कंटिनुटी का कॉन्फिडेंस है ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मलाजी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है इस बजेट में 2047 के विक्षिद भारत की निव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मलाजी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्षाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है बजेट में दो महत्पपूर्ण नीने ले गए है रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुप्य का फंड बनाने की गोशना की गई है बजेट में स्टार्ट अप्स को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए केपिटल एक्स्पेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुप्य की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ सास्तियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अउसर तयार होंगे बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बना कर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है इसे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोडों यात्रियों में आराम दाएक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा साथियों हम एक बड़ा लक्ष तय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उसे भी बड़ा लक्ष अपने लिए तय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड़ चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड़ और नए घर बनाने का लक्ष रखा है हमने दो करोड़ महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड़ लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है आईश्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है रूप्टॉप सोलर अभियान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप्टॉप के माद्दम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को 15 से 20 हजार प्रतिवर्ष की आए भी होगी और यहर परिवार को होगी साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्द्वर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्वपों और बड़े निर्ड़े लिए गए हैं नेनो डियेपी का उप्योग हो पश्वों के लिए नई योजना हो पी-म मत्स संपधा योजना का विस्तार हो और आत्म निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आय भड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुपकामनाय देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद